Hello guys, good evening. Indian blogger Rekha Attri के channel में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप लोग स्वस्थ हों, मस्त हों, खुशहाल हों, अपना और अपने फैमिली का ख्याल अच्छी तरह से रख रहे हों। तो आप लोगों की दुआ और आशीर्वाद से हम लोग भी ठीक हैं, मस्त हैं, खुशहाल हैं। ये ब्लॉग मैंने शाम से स्टार्ट किया है। दिन में कोई भी ब्लॉग मैंने शूट नहीं किया था क्योंकि सर में दर्द हो रहा था, तो मैं घर का सारा काम करके लेटी हुई थी। तो जैसे ही मुझे थोड़ा सा आराम मिला वैसे ही मैंने तुरंत जो है ब्लॉग बनाना स्टार्ट कर दिया। आज मैं आप लोगों से एक बात शेयर करना चाहती हूँ, क्योंकि आप लोग मेरी फैमिली बन चुके हो, जुड़ चुके हो। तो कुछ ऐसे लोग हैं जो बाय मिस्टेक मेरे घर वालों की गलती से उन लोगों को मेरे YouTube channel के बारे में पता चल चुका है। उन लोगों को अपनी पर्सनल या प्रोफेशनल लाइफ किसी भी तरह से मैं कुछ भी शेयर नहीं करना चाहती हूँ। मेरे हस्बैंड और मेरे दोनों बच्चे आपस में बात करके अच्छे से डिसाइड करके सोशल मीडिया पर आई। सपोर्ट मेरे ससुराल वालों का भी है और मेरे मायके वालों का भी है। उन बटालियन से हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है जो उल्टी सीधी अपनी क्षमता के अनुसार हरकतें करेंगे। ये हैं टुक्कू जो कि पढ़ाई कर रहे हैं। टुक्कू क्या पढ़ रहे हो बेटू? कौन सा सब्जेक्ट?
English English.
बच्चे पढ़ाई में लगे हुए हैं। अब मैं जो है चलती हूँ किचन में। जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि आंटी गई हुई हैं शादी में, तो तीन चार दिन से सारा घर का काम मुझे ही करना पड़ रहा है। तो मैं शाम का बर्तन धो रही हूँ जो दोपहर लंच का था और भी बच्चे स्कूल से आए थे वो सब, तो मैं वही साफ़ कर रही हूँ। वैसे वो कल आने वाली हैं, शायद कल वो आ जाएंगी, तो थोड़ी हमारी मदद हो जाएगी, हेल्प हो जाएगी। और फटाफट से बर्तन धो करके फिर मैं जो है चलती हूँ बनाने डिनर। तो आज हम लोगों का दिन भर का फास्टिंग था, क्योंकि हम दोनों हस्बैंड वाइफ संकष्टी मतलब गणेश चतुर्थी का फास्ट रखते हैं, जो महीने में एक बार आता है, तो वो हमने रखा हुआ है। और फिर चा जो है शाम को चाँद को देख करके, मतलब उनको अर्घ दे करके फिर हम लोग जो है अपना व्रत खोलते हैं। तो देखते हैं क्या बनाती हूँ, आप लोगों को अभी मैं बताती हूँ। अभी हमने डिसाइड नहीं किया है कि हमको क्या बनाना है।
वैसे भी कभी-कभी अपने घर की सफाई, अपना बर्तन धोने में अच्छा लगता है कि खुद से अपना सारा बर्तन साफ़ कर लें और अपने घर का एक एक कोना जो है झाड़ू लगाकर पोछा लगा देंगे। वैसे तो चाहते हुए भी अगर आंटी रहती हैं तो चाहते हुए भी कि आज हम घर की हम सफाई खुद कर लें या बर्तन सारा खुद धो लें तो नहीं हो पाता है, आलस कर जाते हैं। ठीक है आज कर लेंगे, कर कर लेंगे, तो ऐसे ऐसे करके आलस हो ही जाता है। अगर आंटी नहीं होती हैं, कहीं चली जाती हैं तो करना ही पड़ता है। तो फिर अच्छे से पूरे घर की सफाई भी हो जाती है और बर्तनों की भी सफाई हो जाती है। तो दोस्तों ये हमारा सरकारी क्वार्टर है। सरकारी क्वार्टर की दीवारें ऐसे ही होती हैं, यहाँ पे कोई टाइल्स वगैरह नहीं लगा है, ऐसे ही दीवार है। तो जस्ट इग्नोर करिएगा आप लोग, क्योंकि यहाँ सिक्योरिटी सुरक्षा बहुत होती है। तो हम लोगों को यहीं रहना अच्छा लगता है, सरकारी आवास में ही। प्राइवेट में हम लोग बिल्कुल भी जाना पसंद नहीं करते हैं। अच्छा क्वार्टर बना हुआ है जो मेन मार्केट से कम से कम पाँच सात किलोमीटर दूर है। तो ये हम लोगों का जो है एकदम मेन मार्केट में है और वॉकिंग डिस्टेंस पे हम लोगों का रेलवे स्टेशन है और एक किलोमीटर के अंदर सारी मार्केट है। टुक्कू का होमवर्क हो चुका है और इनका धमा चौकड़ी शुरू हो चुकी है। अब ये फ्री हो चुके हैं, तो ऐसे ही बंदर की तरह छलांग लगाते रहेंगे, कूदते रहेंगे जब तक ये खा पी कर सो नहीं जाते हैं। आज सबका मन हुआ जो है फिर से आलू मटर गोभी की सब्ज़ी खाने का, तो वही मैं बनाने जा रही हूँ। यहाँ पे सारी सब्जियों को अच्छे से मैं धो लूँगी, फिर इसमें मैं लगाऊँगी तड़का। इस समय मटर बहुत ही मीठी और अच्छी आ रही है, तो मन हो रहा है कि हाँ मटर की सब्ज़ी खाई जाए। तो ज़्यादातर मोस्टली मटर की ही सब्ज़ी बन रही है हमारे यहाँ आजकल। तो कभी पोहा में, कभी पराठा, कभी आलू मटर, तो कभी गोभी मटर, तो यही सब अभी बन रहे हैं। आज मैंने जो हरे धनिया का मसाला बनाती हूँ, आज वो मैं नहीं बनाऊँगी। आज मैं थोड़ा सा बाज़ार का जो सब्ज़ी मसाला होता है उसको डाल करके बनाऊँगी और फिर हरा धनिया कट करके मैं ऊपर से डाल दूँगी, तो थोड़ा सा टेस्ट भी अलग हो जाता है और अच्छा भी लगता है बच्चों को खाने में, नहीं एक ही जैसा मन ऊब जाता है लोगों का।
अब यहाँ कुकर में मैं बना रही हूँ सब्ज़ी, क्योंकि आलू गोभी की सब्ज़ी मैं कुकर में ही बनाती हूँ। तो सबसे पहले मैंने इसमें तेल डाल दिया था, वो गर्म हो गया था। फिर उसके बाद मैंने जीरा, वह लहसुन, प्याज, अदरक, मिर्च ये सब डाल करके अच्छे से भून करके मैंने लाल कर लिया था। देन उसके बाद मैंने सारा सब्ज़ी जो मैंने आलू, गोभी, मटर कट करके रखा था वो सब भी डाल दिया और उसके बाद इसमें मैंने डाल दिया टमाटर। अब इसको भी जो है मिला दूँगी और थोड़ा सा मैंने मसाला पहले ही डाल दिया था, जब मैंने प्याज पकाया था उसके बाद ही मैंने मसाला डाल दिया था, तो वो भी पक चुका है। हल्दी भी तभी डाल दिया था और नमक भी मैं पहले ही डाल देती हूँ जब मैं प्याज वगैरह भूनती हूँ तो मुझे अंदाज़ा मिल जाता है, तो आप लोग आगे पीछे भी डाल सकते हैं जैसे आप लोगों को अंदाज़ा मिले। तो इसको मैं तीन सीटी आने तक पका लूँगी। उसके बाद मैं जो है इसमें हरा धनिया कट करके बाद में डाल दूँगी। अब मैं बनाने लग रही हूँ पूरियाँ। तो पूरी बनाने के लिए ऐसा ख़ास अलग से कुछ नहीं करना होता है, बस अच्छा सा नरम आटा गूँथ के तैयार कर लें और हल्का सा उसमें नमक डाल दें, बस छोटा-छोटा बेल करके और तल लें, बस यही होता है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने फैमिली फ्रेंड के साथ हमारी वीडियो को शेयर करें और उनसे भी बोलें सब्सक्राइब करने के लिए। तो आज के लिए बस यहीं तक, अपनी नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के साथ मिलते हैं। तो thank you for watching and good night. अपना और अपने फैमिली का ख्याल रखें।